रीठे के साथ अगर हम चावल का पानी, Methi दाना, रोज़मेरी और थोड़ा सा हम अदरक का टुकड़ा मिला देते हैं ना तो ये हमारा बहुत ही पावरफुल shampoo बन के रेडी हो जाता है। तो आज मैं आपको बता रही हूँ वर्ल्ड बेस्ट, बहुत ही अच्छा और बहुत ही मतलब बालों को नरिशमेंट देने वाला shampoo, जिसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच Methi दाना, पाँच से छः रीठे, जो मोस्टली आपको ईजिली आसपास मिल जाएगा। उसके बाद इसको ओवरनाइट सोक करके रख देना और आपको एक पैन में इन दोनों को ही अच्छे से ऐड कर देना। उसके बाद आपको ना Rice Water लेना। मैंने यहाँ पे एक गिलास Rice Water, मतलब उसको भी मैंने एक घंटे पहले राइस को भिगो के रखा था, तो वो Rice Water मैंने इसमें यूज़ किया। उसके बाद रोज़मेरी लीव्स आपको ऐड करनी है, दो से तीन चम्मच आपको अलसी के बीज ऐड करने हैं। उसके बाद लास्ट में मैंने ना यहाँ पे अदरक का टुकड़ा अच्छे से क्रश करके इसमें ऐड कर दिया था। अब इन सभी को ना आपको बहुत ही धीमी आंच में पकाना है पाँच से दस मिनट। भाई इसका असर आपका पानी में आ जाना चाहिए। पाँच से दस मिनट के बाद ना मैंने इसको छान लिया था। छानने से जो भी इसका वाटर है वो तो निकल ही जाएगा, पर लास्ट में जो भी इंग्रेडिएंट्स बचे हैं ना, इसको आपको मिक्सर में पीस लेना अच्छे से। भाई ये जो इंग्रेडिएंट्स आपने यूज़ किए इनको वेस्ट नहीं करना है, तो इनको अच्छे से पीस के इसको दोबारा छान लेना और जो बच जो आपने वाटर पहले निकाल के रखा था ना, छाना था, उसमें इसको ऐड कर देना। तो ये आपका बहुत ही अच्छा shampoo बन के रेडी हो जाएगा। ये shampoo आपका आराम से हफ्ते भर चल जाएगा, क्योंकि मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मुझे जो मैंने क्वांटिटी ली है ये आराम से आपका हफ्ते भर चल जाएगा। उसके बाद कोई भी हैंड ब्लेंडर से ना इसको अच्छे से मिक्स कर देना, तो जो भी इंग्रेडिएंट्स है ना अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और इसमें ना काफ़ी अच्छा आपको झाग भी मिल जाएगा। मैं आपको हैंड में देखो यूज़ करके दिखा रही हूँ, ये ना बहुत अच्छे से ना मतलब कि ना बहुत ही स्मूथ सा टेक्सचर बन के रेडी हो गया था। और देखो इसमें झाग भी कितना अच्छा है। अगर इसको और भी ज़्यादा आपको झाग चाहिए ना तो आप इसमें कोई भी अपना फेवरेट shampoo जो केमिकल फ्री हो वो आप ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे इंदुलेखा के दो सैशे ऐड कर दिए थे, क्योंकि ये काफ़ी मतलब केमिकल फ्री तो है ही, साथ साथ ये बालों के लिए ठीक रहता है। तो मैं तो इसको काफ़ी टाइम से यूज़ करी, तो मैंने दो सैशे इसको इसमें ऐड कर दिए थे। एंड इस shampoo को ना आप फ्रिज में रख सकते हैं, चाहे तो बाहर भी रख सकते हैं, क्योंकि अब मौसम चेंज हो रहा है, पर ठंडी जगह पे रखिएगा जिससे कि ये ख़राब ना हो। और इसको ना आप रेगुलर कम से कम महीने भर आप इसको यूज़ करो, हफ्ते में दो बार यूज़ करके ये आपके बालों को ना काफ़ी सुधार देगा, आपके बालों को स्मूथ बना देगा, बालों को शाइन देगा, साथ साथ scalp को क्लीन तो करेगा ही और आपको डैंड्रफ से भी ये काफ़ी दूर रखेगा। मैंने अपनी बेटी के बालों में यूज़ किया था, क्योंकि देखो मैं अपने बाल में तो हमेशा आपको कुछ ना कुछ दिखाती रहती हूँ, पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने अपनी बेटी के बालों में इसको यूज़ किया तो बाल उसके बहुत टैंगल फ्री हो गए थे, काफ़ी शाइन भी दिख रही थी और उसको भी shampoo काफ़ी पसंद आया, क्योंकि बच्चे मोस्टली ये सब चीज़ें नहीं लगाते हैं, बट मैंने उसको जब ट्राई किया ना तो उसको काफ़ी पसंद आया। तो आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करके देखना है, बहुत हेल्पफुल है आपके बालों के लिए। हेयर फॉल भी बहुत जल्दी से स्टॉप होगा अगर आप इसको सही तरीके से यूज़ करते हो। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसी मोर वीडियो के लिए मेरे चैनल को फॉलो करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।